नमस्कार, आप देख रहे हैं मीडिया दरबार और मैं हूँ आपके साथ पूजा पांडे केंदर के क्रिशी कानूनों के खिलाफ एक महीने से ज्यादा समय से धरना प्रदर्शन कर रहे किसानों में से तीन और किसानों की मौथ हो गई है राष्ट्री राजधानी दिल्ली के बॉर्डरों पर बैठे किसानों में से टीक्री बॉर्डर पर एक जबकी कुंडली बॉर्डर पर दो किसानों की ठंड लगने से मौथ हो गई इसके अलावा नए साल के अवसर पर दिल्ली यूपी बॉर्डर पर क्रमशा एक और दो जन्वरी को दो किसानों ने अपनी जान गवा दी थी अभी तक एक अनुमान के मुताबिक लगबक 60 किसान अपनी जान गवा चुके हैं किसानों की मौत का सिलसिला इस आंदोलन से काफी पहले 18 सितंबर से ही शुरू हो गया था जब मंसा जिले के एक 55 वर्षिय किसान प्रीतम सिंग ने पंजाब के पूर्व मुख्यमंतरी प्रकाश सिंग बादल के घर के बाहर कफित काले कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन के दौरान कीट नाशक पी कर अपनी जान दे दी थी इसके पहले जब से ये आंदोलन शुरू हुए है तब से अब तक कई और किसानों की मौत ठंड, दिल का दोरा, सड़क दुरगटना और अन्य मेडिकल कारणों से हुई इस तरह किसानों की मौत हमारे लिए शर्मनाक है और हमें इसका खेद भी है लेकिन अब सवाल उठता है कि आखिर इन किसानों की मौत के लिए जिम्मधार कौन है केंदर सरकार या इस पूरे आंदोलन का संचालन करने वाले वामपंथी दन जिन्होंने अब तक किसानों को गुम्रा किया हुआ है आंदोलन करने किसान नेताओं और विपक्ष में बैठी सरकार की माने तो किसानों की रोज जाती जान के लिए देश की सरकार जिम्मधार है भारतिय किसान यूनियन के राष्ट्रे प्रवक्ता चौधरी राकेस टिकैज जी ने किसानों की आत्म हत्या पर समवेदना व्यक्त करते हुए कहा कि सरकार किसानों के धैर की परिक्षा ना ले किसानों का बरिदान व्यर्थ नहीं जाएगा इसके साथ ही उन्होंने अंदोलन के दौरान शहीद हुए किसानों के लिए सरकार से मुआवजे की बात भी की वहीं देश की राजनतिक पार्टियों ने भी किसानों की मौत के लिए केंदर सरकार को दोशी ठहराया कॉंग्रिस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने अपने एक वक्तव्य में कहा लोगतंत्र में जनभावनाओं की उपेक्षा करने वाली सरकारे और उनके नेता लंबे समय तक शासन नहीं कर सकते अब यह बिल्कुल साफ है कि मौजूदा केंद्र सरकार की ठकाओ और भगाओ की नीद्ती के सामने आंदोलनकारी धर्ती पुत्र किसान मजदूर खुटने टेकने वाले नहीं है अब भी समय है नरेंद्र मोदी सरकार सत्ता के हैंकार को छोड़ कर ततकाल बिना शर्थ तीनों काले कानून वापिस ले और ठंड एवं बारिश में दम तोड़ रहे किसानों का आंदोलन समाप्त कराएं यही राजधर्म है और दिवंगत किसानों के प्रती सच्ची स्रद्धांजली भी उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को यह याद रखना चाहिए कि लोकतंतर का अर्थ ही जनता एवं किसान मजदूरों के हितों की रक्षा करना है उधर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंतरी अखिलेश यादव ने भी गाज़ेपूर बॉर्डर पर किसान की आत्महत्या की घटना के लिए रविवार को भारती जनता पार्टी की सरकार को दोशी ठहराया सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा किसान आंदोलन में घाजीपूर बॉर्डर पर व्रिद्ध किसान की आत्महत्या की खबर बेहत दुख़द है किसान अपने भविश्य को बचाने के लिए जान दे रहा है लेकिन भाजपा सरकार बेतु के तरकों वर जूटे तथ्यों से काले कृशी कानून ठोपना चाहती है किसान की मृत्यू के लिए भाजपा दोशी है अब ये तो जाहिर सी बात है कि देश में कुछ भी हो तो उनके लिए राजनतिक पार्टियां सब्ता पक्ष को ही जिम्मदार ठेराती है लेकिन इस तरह किसानों की मौत के पीछे क्या वाकई सरकार जिम्मदार है आपको याद होगा जब नए नागरिक्ता कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे थे उस समय भी उस आंदोलन के दोरान ऐसी ही खबरे सामने आई थी शाहीन बाग में आंदोलन के दोरान तो चार महीने के मासूम बच्चे की जान चली गई थी लेकिन फिर भी उस आंदोलन के सूत्रधारों का दिल नहीं पसीजा और अब कुछ ऐसा ही हाल किसान आंदोलन का हो गया है इस आंदोलन के संचालकों को किसानों की मौत से जरा भी फरक नहीं पड़ता बढ़ती ठंड और बारिश के बीच किसानों को इस कदर मरने के लिए छोड़ दिया गया है ये वही लोग हैं जिन्होंने किसान आंदोलन में खालिस्तानी नारे लगवाए टुकडे टुकडे गैंग के पोस्टर्स लगा के उनके निताओं की आजादी की मांग की ये वही लोग हैं जिन्होंने किसानों को आंदोलन जारी रखने के लिए नून लोटा प्रथा का इस्तिमाल कर कसम खिलाई लेकिन मोटे तोर पर इन ताकतों का वैचारिक रिमोट कंट्रोल वामपंतियों के हाथों में ही है देश ने पहले भी इस तरह का आंदोलन देखा है उसमें भी एक खास समुदाय के लोगों को जोड़ दिया गया था और उन्हें ये कहकर डराया गया था कि उनकी नागरिकता चली जाएगी और इस आंदोलन में भी एक खास समुदाय और एक खास शेत्र के लोगों को ये कहकर डराया जा रहा है कि उनकी जमीने छीन ली जाएंगी ये वो फॉर्मूला है जिसका इस्तमाल वामपंथी और देश विरोधी ताकते आज से नहीं बलकि देश की आजादी के समय से ही लगातार करती आ रही है देश की हो रही आर्थिक प्रगती और दुनिया भर में भारत के नाम से इन वामपंथी विचारों को शुरू से दिक्कत रही है जब जब देश में कोई एतिहासी कदम उठाया गया है तब तब इन वामपंथी दलों ने देश के किसी ना किसी खास वर्ग को लक्षित किया है और उनके जरिये अपना स्वार्थ पूरा करने का सपना देखा है लेकिन हर बार ये नाकाम रहे है सरकार और किसान संगठनों के बीच लगातार वारता का दौर जारी है उम्मीद है कि जल से जल देश के किसान संतुष्ट होकर अपने अपने घर लोट जाएंगे हमारी आज की इस रिपोर्ट में वस इतना ही ऐसी अन्य खबरों के लिए मीडिया दर्बार को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें देखते रहें मीडिया दर्बार धन्यवाद